नमस्कार दोस्तों स्वागत है आप सभी का आपके अपने यूटूब चैनल हेल्दी जानकारी पर हम लेकर हाजिर हैं आप सभी के लिए नई वे बहत्रिन हैल्थ सुजूरी जानकारी दोस्तो इसके लिए आप वीडियो के आन तक बने रहें वह वीडियो में बताई गई जानकारी का भरपूर लाव उठाएं और अगर आप चैनल पर नहीं है या अभी तक आपने चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लें क्योंकि ऐसी ही हैल्थ से जुरी जानकारी आपको हमेशा इस चैनल पर मिलती रहेगी दोस्तो आज इस वीडियो में हम आपको बताने वाली हैं एक ऐसा फल जिससे 82 समेथ कई गंबिर बिमारियों का होता है इलाज क्या आपने कभी निरंजन फल का नाम सुना है शायद आप अभी तक निरंजन फल के आयुरवेदिक गुणों से अंजान होंगी हम आपको बता दे कि यह आयुरवेदिक ओशदियों में पहुती मैतो पुरण मानी जाती है ये पूरी तरह से एक अच्छी जड़ी बूटी होती है जिसका उप्योग धोकर अच्छी तरह सुखा लेने के बाद किया जाता है खास बात यह है कि आप इस फल का उप्योग 6 महा तक भी कर सकते हैं निरंजन फल से कई गंबीर बिमारियों का इलाज बिसंबव है दोस्तों आईए आपको इस बारे में पूरी जानकारी देते हैं नमबर एक बवासिर का उप्चार आजकल कई लोग बवासिर की समश्या से प्रेशान है इस समश्या को दूर करने के लिए मरीज रात को सोते समय एक निरंजन फल आदे गिलास पानी में भीगो कर रख दें इसके बाद सुबह खाली पेट फल को पानी में मसल लें फिर पानी को पी लें इससे बवासिर की समश्या दूर हो जाएगी नमबर दो गरबाशे से होने वाली ब्रेडिंग में मददगार दोस्तों अगर गरबाशे से ज़्यादा रख स्त्रावित हो रहा हो तो एक निरंजन फल को रात के समय एक तप पानी में भीगो कर रख दें इसके बाद सुबह खाली पेट फल को पानी में ही मसल कर पी जाए नमबर तीन अलसर की समश्या में है लाबकारी दोस्तों अलसर से पीडित व्यक्ति को निरंजन फल खाना चाहिए इससे प्रेशानी को काफी हद तक आराम मिलता है नमबर चार घाव को करे सही दोस्तों निरंजन फल घाव, कट और ख्रोच को सही करता है नमबर पाच, पेट की समश्या के लिए है लाबकारी निरंजन फल पेट से जुड़ी बिमारियों, सूजन, कब्ज और अपच के इलाज में काफी कारगर होता है नमबर च्छे, वजन घटाने में है लाबकारी इस फल में मालवा नट, प्रोटीन, फाइबर, आईरन, पुटेशियम और कैल्शियम जासे तत्व पाए जाती हैं जो स्वस्थ वजन बनाई रखने में मदद करते हैं दोस्तो यहाँ पर हमने चाना निरंचन फल के फाइदे आगे जानती है कैसे करें निरंचन फल का इस्तिमाल दोस्तो जब आप घर पर निरंचन फल को खरीद कर लाएं तो सबसे पहले अच्छी तरह से धो लें इसके बाद शीशे या स्टील के एक एर टाइड जार में रखें इससे फल जल्दी नहीं खराब होगा बता दे कि इस आयुरवेदी कोशदी का इस्तिमाल डेकोटेशन परपस या फिर पाउडर के रूप में भी किया जा सकता है दोस्तो अगर निरंजन फल का सेवन किसी गरवती इस्तर या बच्चे को करना है तो इसके लिए एक बार किसी स्वास्तविशिशग्य की सलाथ जुरूर लें तो दोस्तो यहां पर हमने जाना निरंजन फल के फाइदें आपको जानकारी कैसी लगी हमें कमेंट करके जुरूर बताएं दोस्तो जल्द ही मिलते हैं एक नई हाल से जुड़ी जानकारी के साथ तब तक स्वस्त रहें मस्त रहें धन्यवाद